हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल में आज मैं आपके साथ शियर करने वाली हूँ आपकी स्किन को हैल्दी और ग्लोइंग बनाने के लिए फेज सिरम सर्थियों के मौसम में आप ड्राई स्किन से छुटकारा पाने के लिए सिरम का इस्तमाल कर सकते हैं फेज सिरम आपकी स्किन को मौस्चुराइज करता है सिरम स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है आई है जानते हैं इसे बनाने का तरीका सबसे पहले आदा चमच एलवेरेजन लेना है और इसमें लगबग दो बड़े चमच गुलाब जल एड़ कर देंगे इसके बाद इसमें दो विटामिक एके कैपसुल एड़ कर देने है अब इसमें तीन से चार भूंदे लेवेंडर एसेंशियल ओईल की एड़ कर दें और चार भूंदे रोप्स रोज एसेंशियल ओईल इसमें एड़ कर देंगे और इन सभी चीजों को अच्छे से मिला लेना है एलोवेरे के इस्तमाल से स्किन मॉस्चुराइज रहती है और हाइडरेट रहती है बदलते मौसम में अकसर स्किन ट्राइड हो जाती है और वेरे में कई ऐसे पोशक्त तो पाई जाते हैं जो चेहरे के दाग दबों को हटाने के साथ ही स्किन को सौफ्ट और ग्लोइंग बनाते हैं गुलाबजल के इस्तमाल से स्किन में निखार आता है गुलाब जल में एंटी बैक्टिरियल और एंटी इंफ्रामेट्रिगूर होते हैं जिसके इसमाल से कील मुहासों को कम करने में मदद मिलती है गुलाब जल तुचा में नमी बनाये रखता है स्किन को हाइडरेट करता है इसके अलाबा विटामिन E लगाने से चेहरे पर नमी बनी रहती है यह जूरियों को कम करने में भी काफी असरदार है अगर आप नियमी तूप से इसका इस्तमाल करते हैं तो आपकी स्किन टाइट होती है और स्किन पर ग्लो भी आता है इसके बाद हमने इसमें एड किया था लेवेंडर एशेंशियल ओयल लेवेंडर ओयल स्किन की ड्राइनेस और खुशली को कम करता है लेवेंडर ओयल में एंटी ओक्सिडेंट तर्दो पाई जाते हैं जो स्किन को एजिल से बचाने में मदद करते हैं साथ ही चेहरे की खोई रंगत भी वापस आती है लास्क में हमने इसमें एड़ किया था रोज एशेंशियल ओयल गुलाब के तेल में एंटिसेप्टिक गुर होते हैं जो स्किन की प्रॉब्लम्स को दूर करते हैं गुलाब का तेल स्किन को हैड्रेट करता है इसके साथ यह स्किन को मौस्चराइज भी करता है इससे रोखी और बेजान तचा से चुटकारा मिलता है गुलाब के तेल के इस्तिमाल से जुरियों और जायों को भी कम करने में मदद मिलती है इसके बाद इसे मिक्स कर लें और इसे एर टाइट कंटेनर में आप इसे 10 से 15 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपको इसका इस्तिमाल करना हो तो सबसे पहले अपने चेहरे को दो लें और फिर सिरम को अपने चेहरे पर अच्छे से लगा लें और इसे रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ दें आप रोजाना इसका इस्तिमाल कर सकते हैं सो फ्रेंड्स यही थी मेरी आज की वीडियो अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सबस्क्राइब भी ज़रूर करें मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू सो मच